Maharashtra के मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने अब असली शिवसेना होने का दावा ठोक दिया है और इसी बाबत अब संसद में बैठने की सीट और संसद के पास में जो शिवसेना का मुख्यालय है उस पर भी शिंदे गुट ने दावा ठोक दिया है। Uddhav Thackeray के हाथ से शिवसेना तो फिसल ही रही है, इसके साथ साथ Eknath Shinde वो सभी दफ्तर छीनते जा रहे हैं जिन पर कभी Uddhav Thackeray का कब्जा था। शिवसेना पर मालिकाना हक की लड़ाई और भी ज्यादा गहराती जा रही है। अलग थलग पड़े Uddhav Thackeray के खिलाफ Eknath Shinde ने अब एक और कदम उठा दिया है। संसद में सीट को लेकर और संसद के बाहर शिवसेना के दफ्तर को लेकर ठाकरे को कैसे बड़ा झटका लग सकता है, इस रिपोर्ट में हम समझेंगे। और इसके अलावा शिवसेना पर असली दावे के तहत चुनाव आयोग में जो सुनवाई की गई है और ठाकरे गुट की तरफ से तकरीबन सत्रह दलीलें रखी गई हैं, जिसके बारे में भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़ें उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने Uddhav Thackeray को शिवसेना पर दावे की लड़ाई में ऐसा उलझा दिया है कि ठाकरे बी एम सी चुनाव पर कतई ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। ठाकरे को हर रोज यही डर सता रहा है कि शिवसेना अब गई कि तब गई, क्योंकि मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने ऐसा सियासी जाल बिछाया है जिसमें से ठाकरे का निकल पाना मुश्किल ही नहीं, एक तरीके से नामुमकिन है। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं शिंदे गुट के नए दावे की, फिर ठाकरे की तमाम दलीलों का भी हम विश्लेषण करेंगे। बजट सत्र से एक दिन पहले हुई राजग की बैठक में शिवसेना के शिंदे गुट ने आगे की सीट पर दरअसल अपने लिए तय करने व संसद भवन स्थित शिवसेना के दफ्तर पर अधिकार दिलाने की मांग उठा दी है। इस गुट ने लोजपा विवाद की तर्ज पर लोकसभा में शिंदे गुट को शिवसेना के रूप में मान्यता देने की मांग कर डाली है। प्रधानमंत्री narendra modi की गैर मौजूदगी में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बैठक की अध्यक्षता की। Eknath Shinde गुट के सांसद राहुल रमेश शेवाले ने कहा कि पार्टी के दो तिहाई से अधिक सांसद उनके साथ में हैं। ऐसे में इस गुट को न सिर्फ असली शिवसेना के रूप में मान्यता दी जाए बल्कि संसद भवन में शिवसेना के कार्यकल कार्य कार्यालय पर भी अधिकार जो है दे दिया जाए, बहुमत के अधिकार आधार पर। दरअसल शेवाले ने कहा कि संसदीय दल के नेता के रूप में आरक्षित आगे की सीट पर भी इसी गुट का अधिकार है और इसी गुट को अधिकार दिया जाना चाहिए। गौरतलब है कि शिवसेना में अधिकार की जंग का मामला अभी चुनाव आयोग में विचाराधीन है। शिंदे और Uddhav Thackeray गुट पार्टी पर अपना अपना दावा जता रहे हैं। तकरीबन सवा घंटे चली बैठक में ए I D M के के एक थम्बी के एम थम्बी दुरई ने कहा कि तमिलनाडु में पार्टी भाजपा के साथ में खड़ी है। लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन के लिए भाजपा और ए I D M के को अभी से मिलकर के तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। इस दौरान थम्बी दुरई में संसद की स्टैंडिंग कमेटी में पार्टी की भागीदारी को पूर्व की तरह बरकरार रखने की भी मांग की गई।
केंद्रीय मंत्री और आर पी आई के मुखिया रामदास अठावले ने प्रधानमंत्री narendra modi को देश का गौरव बताया। उन्होंने कहा कि वो modi को फिर से पी एम चुनने के लिए देश भर के दलितों को एकजुट करने की मुहिम बहुत ही जल्द शुरू करेंगे। एक तरफ जहां ठाकरे प्रकाश अंबेडकर को अपने साथ में लेकर के दलितों को साधने की कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ modi के साथ में दलितों को भेजने की पूरी तैयारी है। इसके तहत उन्होंने पार्टी देश भर में जाएगी और समर्थन में प्रचार भी करेगी, यह अठावले ने कहा। शिवसेना पर किसका अधिकार, शिवसेना का चुनावी चिन्ह किसका, ये सवाल पिछले कई महीनों से महाराष्ट्र की राजनीति में सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है। इस मुद्दे पर समाधान निकले इसलिए मामला Supreme Court में भी चल रहा है और चुनाव आयोग में भी इसकी सुनवाई लगातार की जा रही है। अब बीते सोमवार को चुनाव आयोग ने इस मामले में फिर दोनों पक्षों को अपनी दलीलें रखने का मौका दिया। Uddhav Thackeray गुट की तरफ से सत्रह दलीलें पेश की गईं और कहा गया कि उनके पास में पूर्ण बहुमत है, पार्टी पर पूरी तरीके से उनका अधिकार है और शिंदे गुट द्वारा सिर्फ संविधान का उल्लंघन किया गया है। सुनवाई के दौरान Uddhav Thackeray गुट की तरफ से कहा गया कि शिंदे गुट द्वारा जो याचिकाएं दायर की गई हैं असल में उसका कोई भी आधार नहीं है। इस समय उनके सभी विधायकों पर निलंबन की तलवार लटक रही है। ऐसे में सुनवाई किन तर्कों पर करेंगे? यहां तक कहा गया कि दूसरे पक्ष की याचिका से सबूत नहीं मिल जाता कि मूल पार्टी में कोई बंटवारा हुआ हो। आंकड़ों के आधार पर बताया गया कि दो लेजिस्लेटिव विंग में तो पूर्ण बहुमत है, बारह एम एल सी हैं, तीन राज्यसभा के सांसद हैं, लोकसभा में भी लोकसभा में भी हमारे पास ही बहुमत है, संगठन में भी हमारे पास में पूर्ण बहुमत है। अब दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि चुनाव आयोग ने जो है कल ही दोनों शिंदे और Uddhav Thackeray गुट को अपनी अपनी लिखित दलीलें दरअसल पेश करने के लिए कहा गया था। पिछली सुनवाई के दौरान ठाकरे गुट ने कहा था कि याचिका लगाते समय उनके पास में नंबर स्पष्ट नहीं थे। उन्होंने उसी वजह से बयालीस पेजों की अर्जी दाखिल करके पार्टी पर अपना दावा किया था। पेशगी तौर पर विरोधी गुट की अर्जी आने पर ठाकरे गुट को भी सुनने की अपील की थी। वहीं दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे गुट का कहना है कि सदन में यानी कि विधानसभा में और शिवसेना संगठन ने भी उनका नंबर काफी ज्यादा है। शिंदे गुट ने उस विधान का भी जिक्र किया जिसके मुताबिक कम संख्या बल वाले अलग पार्टी तो बनाने को आजाद हैं पर मूल पार्टी पर दावा नहीं कर सकते। यानी कि Uddhav Thackeray की पार्टी पर ही शिंदे ने सीधे तौर पर दावा कर दिया क्योंकि उनके पास में बहुमत नहीं है ठाकरे के पास में, तो वो पार्टी पर दावा नहीं कर सकते। इस सुनवाई के बाद ही चुनाव आयोग ने दोनों पक्षों को लिखित जवाब दायर करने के लिए कहा। यहां यह समझना दोस्तों जरूरी हो जाता है कि जब से महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन हुआ है, जमीन पर Uddhav Thackeray के लिए चुनौतियां भी बढ़ गई हैं। सबसे बड़ी चुनौती शिवसेना को बचाना है। इस समय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे शिवसेना पर अपना दावा ठोकते नजर आ रहे हैं और जो शिंदे का गुट है वही इसमें कहीं ना कहीं परस्पर आगे दिखाई दे रहा है। शिंदे गुट का कहना है कि अब विधायकों का पूरा समर्थन उनके पास में है, ऐसे में शिवसेना के चुनावी चिन्ह पर भी उन्हीं का अधिकार रहने वाला है। दूसरी तरफ Uddhav Thackeray गुट अब शिवसेना का अस्तित्व बचाने के लिए अलग ही लड़ाई लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। दावा तो छोड़िए, जो एक Uddhav Thackeray गुट है वो अब जो उनके गुट की शिवसेना है उसके अस्तित्व की दरअसल लड़ाई लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। जिस क्योंकि जिस तरीके से Eknath Shinde ने बीते छह से सात महीनों में बतौर मुख्यमंत्री एक के बाद एक ताबड़तोड़ फैसले लिए हैं, एक के बाद एक उन्होंने बड़े फैसले लिए हैं जो Uddhav Thackeray की जो सरकार थी पूर्व की महाराष्ट्र में, वो फैसले लेने के मादा दरअसल उनमें नहीं था। इसकी वजह से Eknath Shinde और भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन वाली सरकार की लोकप्रियता लगातार बढ़ती चली जा रही है और विधायक तो छोड़िए, एक एक करके जो तमाम सांसद हैं वो सब शामिल होते चले जा रहे हैं Eknath Shinde गुट में, और अगर अभी शामिल नहीं हुए हैं तो लगातार वो क्यू में यानी कि लाइन में खड़े हुए हैं Eknath Shinde गुट में शामिल होने के लिए। इसकी वजह से Uddhav Thackeray का दरअसल जो धड़ा है पूरा वो बिखरता हुआ दिखाई दे रहा है और बी एम सी चुनाव के लिहाज से भी, विधानसभा चुनाव के लिहाज से भी, लोकसभा चुनाव के लिहाज से भी Uddhav Thackeray अब अलग थलग और बहुत ही ज्यादा कमजोर पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर के Eknath Shinde गुट ने अब जो रक्षा मंत्री हैं, जिन्होंने अध्यक्षता की सत्र शुरू होने से पहले प्रधानमंत्री narendra modi की गैर मौजूदगी में, अगर वो प्रधानमंत्री modi होते तो वो इसकी अध्यक्षता करते, लेकिन वो नहीं थे, इसलिए राजनाथ सिंह ने अध्यक्षता की और Eknath Shinde गुट ने दावा ठोक दिया कि संसद में जो रिजर्व सीट होती है पार्टी के मुखिया के लिए आगे की, वो सीट उन्हें दी जानी चाहिए क्योंकि वही बहुमत है में है, उन्हीं की जो है शिवसेना है और जो संसद के बाहर का जो कार्यालय है शिवसेना का, उस पर भी उन्हीं का कब्जा होना चाहिए। बहरहाल इस मामले पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।